आप लोगों को हमने जो है नाविकी संग्रेशना प्रेमारी संग्रेशना स्पेक्ट्रम की उत्पती ये सारे लेशन पढ़ा दिये हैं आज हम लोग बहुत ही बी आई पे और फुल इंट्रेस्टिंग लेशन पढ़ेंगे नाव की उल्जा आपको बताना चाहेंगे इसके पहले एक लेशन है रेडियो अक्युटा उसको हमने नहीं पढ़ाया क्योंकि करोना ने उसको खा लिया है रेडियो क्युटा बहुँ ये लेशन था लेकिन बीना हमको बताई कि करोना की वज़ा से लेशन कट गया है ये लेशन अगर पढ़ा जो तो इसके बाद एक ही लेशन आपका सेकंड पेपर का अंतिम सीरे का बचेगा जिसका नाम है अर्धचालक और आप समझ रहे हो कि दिसंबर के महीने में फिर इस टाइप का लेशन इधर के लेशन समाप्त हो जाएंगे हम से बैक करेंगे जो है आपको तरंग और प्रकास की योड़ ठीक है तो तरंग तो आप सभी पढ़े हो पढ़ोगे प्रकास तो रिवाइज हो जाएगा हमारा पूरा खत्म हो जाएगा और अगर आप सेरियसली चला जाए एक्स्ट्रा क्लासें मिलती रहें तो भगवान के हिसाब किताब से दिसंबर में कोर्स हमारा खत्म हो जाएगा पूरा फ़स पेपर बढ़ाई हुए है तो सिकंड पेपर में केवल एक पाकिस के बाद बचा है जानकारी दे रहा हूं कि आपको अपने कोर्स तक भी जानकारी रखो जन्वरी तक आप लोग पढ़िएगा सभी लोग जो सुरू से मेरे साथ हो क्योंकि जन्वरी के महीने में जो एकार लेशन बचे रहेंगे उनको पढ़ाएंगे फर्स पेपर का प्रत्यावर्थी धार और फुल अंसाम हो आएंगे अंसाम लगवाने से बेटा दो फायदे होंगे एक तो रिपीट हो जाएगे तो अच्छे स्यार हो जाएगा हम सटर्डे संडे वाला प्लान करें डारेक्टली एक तरफ से अंसाम लगवाएंगे रोज पूरा एक महीने में हमारी काल से 10-15 दि स्टरू करेंगे जो बच्चे लेट लपेट आएंगे वह अपना पढ़ते रहेंगे या जो चाहेंगे कि नहीं क्लास लेते रहें नहीं घर बैठेंगे भूल जाएगा तो पढ़ते रहेंगे कुछ न कुछ पायदा ही होता रहेगा क्योंकि पिता अगर गैब बहुत मिल जाता है तो जो पढ़ेरों सब भूल जाता है तो मेरे खियाल से कोर्स सब सभी चला है अभी कोई खतम नहीं कर पाया है यह जान तो देखो बच्चों सबसे पहले आज हम लोग जो है मिलेंगे एक फेमस साइंटेस्ट यस्पाल के चाचा भी थे अलबर्ट आइनिस्टीन से अलबर्ट आइनिस्टीन के बारे में ये प्रचलित है कि he was the most talented person of the world who used his mind more than other person of the world देखो हमारी अंग्रेजी आज कल थोड़ा से तेज हो रही है आप लोगों के साथ ये हर सित्वा सिखाती है हमको उगले सामको पंदरा मिनट पढ़ाती है पड़े आल लाइन तो अंग्रेजी मेरी तेज हो रही है बताया मैंने जैसे कि अल्बन टाइनिस्टीन एक ऐसे बंदे थे संसार के जिनों ने जिनके बारे ने कहा जाता है कि जो अपने दिमाग का प्रियोग अपने जीवन काल में अन्य वेक्तियों के पेच्छा चादा किये हैं ये बहुत talented person थे सिखात जी माना ये जाता है कि मनुस जब से पैदा होत और जब तक मरता है मने जीवन में उसके दिमाग का यूज होता रहता है। वह अपने दिमाग का प्रियोग प्योग पैदा होने से ले करके अंतकाल तक करता रहता है। और ये जो है तमाम ब्यक्तियों के मस्तिस का मरने के उपराद पोश्माटम होगेरा के दौराद डाक्टर ने जो है चीरपार करके ये कल्कुलेट किया है कि आम तोर पर जो हम आप मनुष्य के रूप में है विक्रांता जी पूरे जीवनकाल में अपने पूरे के पूरे मस्तिस का मुष्ट लिए सवा दो प्रत्सत पौने दो प्रत्सत से लेकर के सवा दो प्रत्सत तक कही इस्तिमाल कर पाते हैं 98 प्रतिसत दिमाग हमारा अंटच बचा रहता है मने जिसका हम जो है यूज ही नहीं कर पाते हैं 80% दिमाग का इस्तेमाल हम नहीं कर पाते हैं केवाल पौने 2% से लेके सवा 2% तक के ही दिमाग का इस्तेमाल हम अपने पूरे जीवन काल में करते हैं मनलब 100 रुपिया अगर है थमक्यों दूरुपीय खर्च कर पाई थी अठाने रुपीय हमार अंटज बचा रहे जाते हैं सोच लेजिए अगर जो है दिमाग का इस्थेमाल मात्रमेतने कर पाते हैं इसका मतलब हम दिमाग का कोई भी प्रियोगन नहीं करते हैं लेकिन जो साइंटिस्ट औगेरा होते हैं जो बिद्वान होते हैं जो तमाम आविस्कार औगेरा करते हैं वो सवा दो से ढाई तक पहुच जाते हैं मने वज्ञानिकों के दिमाग का जो है सोध किया गया तो यह पाया गया कि उनका मुश्किल से धाई प्रस्टक का ही दिमाग को ये लाइफ काल तक इस्तिमाल हो पाता है लेकिन बच्छों जब अलबर्ट आइजिस्टेन के मस्तिस्क का सोध हुआ उनके मरने के उपरांत तो वो जो है साथ प्रतिसत कर्च हो गया था समझ लिजिए कि दुनिया में जितने भी बंदे थे सबका तीन गुना उन्होंने अपने दिमाग का इस्तेमाल किया था अगर दो सवादो है तो ये लगवग साल पहुँच गए थे तो मतलब अपने जीवन काल में अलबर्ट आइजिस्टेन हमेशा बेटा कुछ न कुछ खोजते रहते थे वो कभी एक मिनट भी बैठते नहीं थे हमेशा कुछ न कुछ पता करते रहते थे ये क्या है ये कैसे हुआ इसे कैसे हो जाएगा हमेशा अपने दिमाग का इस्तेमाल करते रहते थे दुनिया में उनका दिमाग मुजियम में रखा गया था क्योंकि वो एक ऐसा दिमाग था जो अन्य दिमाग के पेश्चा जादा ही हो चुगा था सोचो अलबर्ट आइडिस्टीन इतने दिमागी परसं थे इतना ज़्यादा टैलेंटे थे इतने आविश्कारक थे और इतना ज़्यादा दिमाग का उन्होंने प्रियोग किया था लेकिन कितना साथ परसंट और अगर कहीं कोई है ऐसा बंदा हो जाया तो दिमाग का में एक ऐसी प्राकृतिक देन है जिसका हम आप प्रियोग नहीं कर सकते हैं बचो फूरी तरह से बचो आपको जो है सोचना चाहिए कि भगवार या जो सुपरनेशूरल पावर है हमारे सरीर का निर्माण जो करता है कितना टैलेंटेट परसंट है सरीर के एक एक अंग का अ ब्लेट का जो है सर्कुलेशन और ब्लेट को पलचाता है लाटा है बेचता है आप पंपिंग मसीन जो बनती है समसे अगुल वगएरा कितनी बड़ी जगह में कितनी पाइंट साइट लगा करके बनती है जो पंपिंग मसीन है और 25-30,000 की बनती है आप सोचो को ये कैसी पं सब्लाइ करता है पंपिंग मसीन है इसकी एक खासियत की तरी चोटी है दूसरी खासियत की बहुत तेज स्पीड से 500 मीटर पर सेकंड के ज़्यादा स्पीड से रख की सप्लाइ करती है इतना तेज ये जो है रख का प्रवा करती है पानी आपका जो है मुश्किल से 60-70 स्प में ब्लड का जो है फ्लो पाड़ी के पूरे अंगों में करती है पहली चीत तो तिने छोटी है ब्लड का सर्कुलेशन बहुत तेज स्पीड में करती है दूसरा आप सोचो कि जब से आप पैदा होते हो और जब तक आप जीते हो अगर साइटिस्ट लोग इस तरह के मसीन बनाना चाहिए कि जो बहुत छोटे साइज में हो हार्ट के साइज में हार्ट जैसा वर करती हो और सबसे बड़ी खासियत कि यह जो है सतर साल अक्सी साल तक जितना दिलतखार में जीता है असी साथ तक बिदा रुके कंटीनिवाश चाहुई गंटा चलती रहे है ऐसी मसीन बनाना हो अगर तो निश्चित तोर पर साइंटिस्टों को कल्कुलेशन है कि ऐसी मसीन बनाने में 20 बरस लगेगे 20 बरसों में कहीं जाके ऐसी मसीन बन सकती है सायद और उसकी लागत उस मसीन की कीमत कितनी होगे अंदादा नहीं लगा सकते आप लोग कर्बो मिलियन डालर कोगी बहुत जादा कीमत होगी उसके चलो ठीक है यह एक चोटा पार्ट है आपके बाड़ी का कितना कीमती और कितना महेंगा और कितना जटल तरीके बना है ऐसा ही बच्चों आप अगर अपने लीबर को देखो लीबर एक ऐसा अंग या किर्थी शरी बीस हजार से ज़्यादा chemical reaction होते है रासानी किरियाँ वहाँ बहुत होती है बिटामीन एका संसलेसर बिटामीन एका पचाना बी का सी का जी का सब और जो है जो खाने में तमाम तरह क्याँ बटे दिल तीखा मीठा की खटा सबका पाचन करना अमली और शारी माध्यम का डिसकर्पन करना अलग करना उसमें से बिटामीन लग करना कचला अलग करना माले वहाँ पर वीस हजार से ज़्यादा reactions होते है माले our liver is a chemical plant factory कोई एक जो है रासानी factory है जहां इतनी ज़्यादा reactions होते है और बहुत तीरवगती से होते है साइंटिस्टों ने calculate किया है कि लीवर में जितने reactions होते है और जितनी speed से होते है अगर ऐसा कोई factory बना नहीं हो कि जो इतनी speed से reaction करे और इतने ज़्यादा reaction करे तो उसके लिए बेटा तीन state के बराबर जगा के required होगी मतलब कम से कम जो है बीस हज्याद बीस लाख और गमीटर जगा की जब्रत होगी इतने बड़े plant को इस्थाफिट करने में कि जिसमें लीवर के बराबर reaction सोचे जितना रीक्सन लीवर में होते है उतना रीक्सन करने वाली कोई factory अगर plant की जाए तो वो तीन चार राज के बराबर जगा लेगी माने बहुत बड़ी बनेगी इतनी बड़ी बनाई नहीं सकते कि जो है साइकिश लो सोचो कितनी बड़ी सामर्थ का किसने दिमाग लगा है कितना powerful बंदा था जिसने बना दिया है लीवर जैसे हैं इन सब अंगों के बारे में तो बनाने को साइकिश सोच सकते हैं कल्कुलेट कर सकते हैं बना नहीं सकते हैं कल्कुलेशन कर सकते हैं कैसे बन सकता है ऐसे कल्कुलेशन हो सकता है इतने दिन होगा सोचो लीवर छोटे से आएड़े ज्यादा ज्यादा एक देर किलो को पाठ है या लेखे नगर बनाना चाहें तो तीन राज कह रहे हैं जीला नहीं कह रहे हैं तीन राज के बराबर अस्थान चाहिए इतनी बड़ी फैट्री डालने का जिसमें इतना रियक्संस हो सके और वो भी कंटिनिवर 24 गंटे होते रहे यह impossible है और इतने बड़े पलाट को एनरजी कहां से मिलेंगी कहां सोगे आप तो थोड़ा सका लित वे नजी मिल जाती है कहां अप डिजल पे टरूल खाते हो हो जनी तो करते हो थोड़ा सा एनरजी देते हो सबको काम बग एनरजी मिल जाती है क्या system है इन सबका तो बीना म क्योंकि उसका इतना कार है उसके कार के बारे में भी साइंटिस्टों को पता ही नहीं है मनलब के मुश्किल से जो है उसके 10 प्रतिसद कार को साइंटिस्टों जान सके हैं कि ये इतना कार करता है यहाँ पर यह 10 का हिस्टा होता है यहां से हर्ट की कंट्रोलिंग होती है, यहां से हर्मोन की कंट्रोलिंग होती है, इस जगा मस्पिस का हिस्सा है, यहां से सरीर के और अंगों की कंट्रोलिंग होती है, यही तरह जान पाए है, अथा है, ब्रेन के बारे में जानकारी ही पूरी नहीं हो पाई है, कैसे है, क्या है किस तरह से है उसको बनाने की कलपना यह संब्र हो है बनाए नहीं जा सकता कहने का ताथ पर हमारा सुरीर बहुत ही इंपोर्टेंट है ठीक है बहुत ही इंपोर्टेंट पार्ट